Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई लव स्टोरी लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत में ली अपने घर से भागकर अपने डैड के देश में आ जाता है, यानी कि चाइना में, और अपने डैड की फोटो को देखकर बोलता है, इस बार मैं आपको ढूंढ कर ही रहूंगा। लीना जो एक कंपनी में मालकिन थी और अब्रोड में रह रही थी, उसे अपनी मेड का कॉल आता है, यंग मास्टर कहीं चले गए हैं। तभी लीना को अपने बेटे ली का मैसेज आता है, मोम मैं अपने डैड को ढूंढने के लिए आया हूँ, आप मेरी फिक्र मत करना। असिस्टेंट को बोलती है जल्दी से चाइना की टिकट बुक कराओ। इधर गुशांग अपनी ट्वेल्थ ब्लाइंड डेट को भी भगा देता है, इसलिए मोम उस पर भड़क रही होती है, तुम क्या चाहते हो? गुशांग बोलता है ये सारी बोरिंग डेट्स है, मुझे ये सब करना नहीं पसंद। मोम बोलती है पर मैं अपने पोते का मुंह देखना चाहती हूँ, और क्या तुम अभी तक उसे भुला नहीं पाए हो? तुम तो उससे शादी करना चाहते थे, पर अचानक से वो ही तुम्हें छोड़कर अब्रोड भाग गई छह साल पहले, पता नहीं कहाँ गई होगी। गुशांग बोलता है मुझे क्या मतलब, कहीं भी जाए। तभी लिया कर बोलता है डैड फाइनली मैंने आपको ढूंढ लिया। मोम बोलती है बेटा ये तो बिल्कुल तुम्हारे जैसा ही दिखता है, बचपन में तुम ऐसे ही दिखते थे। गुशांग बोलता है पर मेरा इतना बड़ा बच्चा कहाँ से आ गया जब मैंने कुछ किया ही नहीं तो। मोम बोलती है अगर छह साल पहले तुम्हारी लीना से शादी हो गई होती ना तो आज तुम्हारा भी इतना बड़ा ही बेटा होता। गुशांग बोलता है बच्चे मैं तुम्हारा डैड नहीं हूँ, और किसी भी अजनबी आदमी को ऐसे अपना डैड मत कहा करो, कोई तुम्हें उठाकर भी ले जा सकता है। ली तो बेहोशी हो जाता है। कुशांग उसे उठाकर हॉस्पिटल लाता है। डॉक्टर बताता है इसे डायबिटीज है, जाकर नीचे पेरेंट्स का फॉर्म भर दो। गुशांग बोलता है मैं इसका डैड नहीं हूँ। डॉक्टर बोलता है तो इसकी फैमिली को कांटेक्ट करो। कुशांग को उसके बैग से लीना का कांटेक्ट नंबर मिल जाता है और समझ जाता है ये तो मेरी एक्स है। लीना को मैसेज आता है तुम्हारा बेटा हॉस्पिटल में एडमिट है, उसकी सर्जरी होने वाली है, जल्दी से आ जाओ। लीना भागी हुई हॉस्पिटल में आती है और उसे thanks बोलती है, लेकिन वो तो गुशांग की शक्ल देखने के बाद शौक में चली जाती है। गुशांग बोलता है छह साल पहले तुम किसी आदमी के साथ भाग गई थी ना, और ये उसी का बच्चा है ना, तुम बहुत जालिम हो। लीना उसे सच नहीं बताती और बोलती है thank you मेरे बेटे को सही समय पर हॉस्पिटल में लाने के लिए। ये बोलकर जाने लगती है। गुशांग बोलता है तुम्हें डर लग रहा है, तुम्हारा हस्बैंड तुम्हें मेरे साथ देख लेगा। लीना बोलती है क्या तुम थोड़ी बहुत भी मैच्योर आदमी जैसी बातें नहीं कर सकते हो? तभी डॉक्टर बोलता है बच्चे को ब्लड की जरूरत है, तो ए ग्रुप किसका है? लीना बोलती है मेरा तो नहीं है। गुशांग बोलता है पर मेरा ब्लड ग्रुप ए है, तो आप मेरा खून ले सकते हैं। लीना बोलती है कोई जरूरत नहीं है, अपनी इतनी मेहरबानी की। गुशंग बोलता है क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी, एक तो मैं हेल्प कर रहा हूँ और तुम मुझसे आर्ग्यू कर रही हो। ये बोलकर ब्लड देने जाने लगता है। लीना उसे रोकती है, कहा ना नहीं चाहिए। गुशंग डॉक्टर को जाने को कहता है। लीना समझ जाती है गुशंग ने उसे बेवकूफ बनाया है ताकि उसे सच पता चल सके कि वो उसी का बेटा है। लीना बोलती है तुम इतने जालिम हो। गुशंग बोलता है गुशंग बोलता है तुम बिना बताए छह साल पहले चली गई थी और मुझे अपने बेटे के बारे में भी नहीं बताया।
लीना बोलती है क्योंकि मैं तुमसे प्यार नहीं करती हूँ और वो सिर्फ मेरा बेटा है, उससे दूर रहना। लीना के जाते ही ली आ जाता है, मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ डैड मोम को पाने में। नेक्स्ट सीन में लीना अपने बेटे के साथ घर पर आती है। अभी तुम्हारी बीमारी का इलाज चल रहा है, इसलिए हमें कुछ दिन इसी कंट्री में रुकना होगा। लिली बोलता है ओके मोम। लीना बोलती है वैसे तुमने अच्छा नहीं किया, तुम वहाँ से भागकर यहाँ क्यों आए थे? लिली बोलता है मैं अपने डैड से मिलना चाहता था। लीना बोलती है वो तुम्हारा डैड नहीं है, इसलिए दोबारा उससे मिलने की या कॉन्ट्रैक्ट करने की कोई जरूरत नहीं है, ये बात अपने भेजे में घुसा लो। ये बोलकर वो अपने बेटे के साथ घर के अंदर आ रही थी, लेकिन गुशांग को वहाँ पहले से ही देखकर शौक हो जाती है। गुशांग बोलता है खाना तैयार हो गया है, चलो चलकर खा लो। लीना अपने बेटे को देखकर समझ जाती है उसने ही उसे घर का एड्रेस दिया है, इसलिए उसे बोलती है तुमने इसे एड्रेस क्यों दिया। लिली बचने के लिए बोल देता है मोम मुझे अभी भूख लग रही है। गुशंग उसे उठाकर ले जाने लगता है। लीना उसे रोकती है। गुशंग बोलता है तुम जाकर जल्दी से हैंड वॉश करो, डैड अभी आते हैं। उसके जाते ही लीना पूछती है यहाँ क्या करने आए हो? गुशंग बोलता है मेरा बेटा और उसकी माँ दोनों ही यहीं रहते हैं, तो ऑब्वियसली मैं भी यहीं रहूंगा ना। लीना उसे अपने घर से निकालने लग जाती है। गुशन उसे रोक कर किस करने वाला था, लीना तो उसे दूर कर देती है। गुशन बोलता है तुम मुझ पर क्यों गुस्सा हो रही हो, जबकि धोखा तो तुमने ही मुझे दिया है ना। फ्लैशबैक में दिखाते हैं छह साल पहले लीना ने गुशन को ऑफिस में किसी और के साथ इश्क फरमाते हुए देख लिया था, इसीलिए वो उसे छोड़कर चली गई थी। प्रेजेंट में वो बोलती है सडनली मुझे रियलाइज्ड हुआ कि तुम मेरे लायक नहीं हो। ये बोलकर वो उसे अपने घर से दफा कर देती है। गुशंग अचानक से वापस आ जाता है, मैं हैंडसम हूँ, रिच हूँ, तो भला मैं तुम्हारे लायक कैसे नहीं हूँ? अब मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। लीना बोलती है अब हम कभी भी एक नहीं हो सकते हैं। गुशंग बोलता है अच्छा तुम्हारे पास दो चॉइस है, या तो लिली को मुझे दे दो या फिर मुझसे दोबारा शादी कर लो, डिसाइड कर कर बता देना। उसके जाते ही लिली आकर पूछता है डैड कहाँ चले गए मॉम? लीना बोलती है वो अपने काम पर चला गया और मैं भी जा रही हूँ, तुम घर से इधर उधर कहीं मत जाना। नेक्स्ट सीन में गुशंग ऑफिस में अपने बेटे के टॉयज को अरेंज करना सीख रहा था ताकि वो उसके साथ भी खेल सके। तभी सेक्रेटरी आ जाती है कॉफी लेकर, पर मन ही मन वो उसे चाहती थी, इसलिए सीधा उसकी गोद में आकर बैठ जाती है। गुशंग बोलता है भला ये क्या बदतमीजी है। तभी लीना भी वहां आ जाती है और इन दोनों को देख लेती है। गुशंग तो उस लड़की को जॉब से ही निकाल देता है, कल से अपना मुखड़ा दिखाने की जरूरत नहीं। गुशंग लीना को वहां देखकर शौक में था। लीना बोलती है क्या बात है, तुम तो अभी भी काफी पॉपुलर हो लड़कियों के बीच में, लड़कियां तो मरी जा रही हैं तुम्हें अपने बाहों में लपेटने के लिए। गुशंग बोलता है देखा नहीं तुमने, मैंने उसे खुद से कैसे दूर किया था। लीना बोलती है कोई जरूरत नहीं है कुछ भी एक्सप्लेन करने की, ये रहा हमारी कंपनी के कोलैबोरेशन का प्लान, इसे देख लो। ये बोलकर वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट दिन में वो अपने बेटे को गेम्स खिलाने के लिए लेकर आती है, जहाँ वो उसे वार्न करती है दोबारा से उस गुशंग से कोई भी कांटेक्ट नहीं करना। लिली बोलता है आप तो उन्हें लाइक करती हो ना, तो आप दोनों साथ में क्यों नहीं हो जाते।
लीना बोलती है वो टोटली जर्क है। लिली पूछता है आप डैड पर फिर से गुस्सा क्यों हो? तभी एक बंदा लिली को उठाकर ले जाता है। लीना उसे हर जगह ढूंढने लग जाती है। किडनैपर बोलता है मुझे पता है तुम्हारी मोम काफी अमीर है, चलो अपनी मोम को कॉल करो और पैसे लाने को कहो। लिली सोचता है अगर मैं डैड को भी यहाँ बुला लूंगा तो मोम की नजर में वो हीरो बन जाएंगे और फिर दोनों साथ हो जाएंगे। लिली किडनैपर को बोलता है मेरी एक कंडीशन है, आपको मेरे डैड को भी कॉल करने देना होगा, इससे आपको डबल पैसे मिलेंगे। किडनैपर तो खुश हो जाता है। लीना को उसके बेटे का कॉल आता है, एक वियर्ड अंकल ने मुझे किडनैप कर लिया है मोम, आप तीन मिलियन लेकर वेयर हाउस में आ जाइए। उसके बाद वो गुलशन को कॉल करता है और सेम बात बोलता है। दोनों पैसों का बक्सा लेकर पहुंच जाते हैं और एक दूसरे को देखकर शौक थे। गुशंग बोलता तुम चिंता मत करो, मैं हमारे बेटे को जरूर बचा लूंगा। जिसके बाद लीना किडनैपर के सामने आती है और उसे पैसे देती है। किडनैपर पैसे के बॉक्स को खोलकर चेक करने लग जाता है। पीछे से गुशंग अपने बेटे की रस्सी खोल रहा होता है, लेकिन सूटकेस में तो जरा से पैसे थे। किडनैपर गुस्से में गुशंग पर हमला करने वाला था, मुझसे होशियारी दिखा रहे हो, लेकिन गुशंग तो उसे दूर फेंक देता है। गुशंग के हाथ पर चोट लग गई थी। लीना को उसकी फिक्र हो रही थी। गार्ड्स आकर उस किडनैपर को भी पकड़ लेते हैं। लीना उसकी चोट पर पट्टी बांधती है और उसे डांटने लग जाती है, क्या जरूरत थी इतना बड़ा रिस्क लेने की। गुलशन बोलता है एक तो मैंने लिली की जान बचाई, ऊपर से तुम मुझे ही सुना रही हो। लीना बोलती है हाँ thank you. गुलशन बोलता है thank you से काम नहीं चलेगा, शादी करनी पड़ेगी। लीना हाँ बोल देती है। गुलशन तो खुश हो जाता है। लीना बोलती है ज्यादा ना हवा में मत उड़ो, ये शादी मैं सिर्फ अपने बेटे के लिए कर रही हूँ। गुलशन बोलता है कोई बात नहीं, अभी तुम्हारे बेटे का बाप बन रहा हूँ, बाद में तुम्हारा पति भी बन जाऊंगा। लीना उसे दूर कर देती है, ज्यादा ख्वाब मत देखा करो। गुलशन को किसी का कॉल आता है, मुझे पता चला है तुम लीना से शादी कर रहे हो, वो तो छह साल पहले तुम्हें छोड़कर चली गई थी ना, और एक बच्चे की माँ भी है। गुलशन बोलता है तुम चिंता मत करो, मैं बस ऐसे ही शादी कर रहा हूँ। ये सारी बात लिली ने भी सुन ली होती है, इसलिए वो अपनी मोम को आकर बोलता है आप डैड से शादी मत करो। गुलशन ने भी ये सुन लिया होता है, इसलिए बोलता है अचानक से तुम्हें क्या हो गया है, हमारी शादी हो जाएगी तो हम एक हैप्पी फैमिली की तरह रहेंगे। लिली बोलता है आप झूठे हो, ये बोलकर चला जाता है। लीना बोलती है जब मेरा बच्चा ही नहीं चाहता मैं शादी करूं तो मैं ये शादी नहीं कर सकती। नेक्स्ट सीन में वो ऑफिस में होता है, उसे समझ नहीं आ रहा होता लिली को अचानक से क्या हो गया, वो इस शादी के खिलाफ क्यों है। गुलशन की मोम भी ऑफिस में आ जाती है, हर वक्त ऑफिस में रहते हो, तुम्हें तो अपनी वाइफ और बेटे के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए ना, तुम्हारी तो जल्दी उससे शादी भी होने वाली है। गुलशन बोलता है मॉम सॉरी, पर आपका पोता नहीं चाहता कि मैं लीना से शादी करूं। मॉम बोलती है वो पाँच साल का बच्चा है, उसके साथ टाइम स्पेंड करो, वो समझ जाएगा।
जिसके बाद गुशंग सीधा लीना के पास आ जाता है। लीना बोलती है, हर जगह कैसे मुंह उठाकर चले आते हो? गुशंग बोलता है, मुझे पता चला तुम लीली को लेकर पार्क में आई हो तो मैं अपने बेटे को कंपनी देने आया हूँ। लीना बोलती है, पर वो तुम्हें पसंद नहीं करता है अब। गुशंग बोलता है, मैं उसके साथ टाइम स्पेंड करूंगा तो उसकी सोच बदल जाएगी। लीना बोलती है, क्या फालतू में मेरे लिए मुसीबतें खड़ी कर रहे हो, अब मैं लीली के खिलाफ जाकर तुमसे शादी थोड़ी करूंगी। गुशंग बोलता है, तुम लीली को एक्सक्यूज बनाना बंद करो, एक चांस नहीं दे सकती हो क्या? लीना बताती है, मैं अपने बेटी के साथ जल्द ही अब्रोड वापस जा रही हूँ। गुशंग बोलता है, तुम नहीं जा सकती हो, छह साल पहले भी तुम मुझे बिना रीजन दिए चली गई थी और आज फिर से तुम सेम बात कर रही हो। लीना बोलती है, मुझे कोई जरूरत नहीं है तुम्हें कोई वजह देने की। गुशंग गुस्से में वहाँ से चला जाता है। तभी वहाँ पर एक लड़की इतराते हुए आती है। लीना पूछती है, तुम कौन हो? वो बताती है, मैं गुशंग की चाइल्डहुड स्वीटहार्ट हूँ और वही हूँ जो छह साल पहले उसके साथ इश्क फरमा रही थी। वैसे इतने साल बीत गए हैं पर तुम अभी भी उसका पीछा छोड़ नहीं रही हो। लीना बोलती है, मैं उसके कोई पीछे वीछे नहीं पड़ी हूँ। जॉय बोलती है, तुम्हें क्या लगता है तुम अपने बेटे का इस्तेमाल कर कर उसकी जिंदगी में दोबारा आ जाओगी? बेटा तो मेरा और गुशंग का भी है। लीना को तो उसकी बात पर यकीन ही नहीं होता, तो वो उसे फोटो दिखा देती है, ये देखो मेरा और गुशंग का बेटा है, है ना क्यूट। तभी लीली आकर उसे धक्का मार देता है, ओए आंटी मेरी मोम को बुली मत करो। जॉय बोलती है, हम दोनों के ही बेटे हैं पर वो प्यार सिर्फ मुझसे ही करता है, इसलिए तुम गुशंग की लाइफ से दूर चली जाओ। उसके जाते ही लीली पूछता है, मोम आप ठीक तो हो ना? लीना बोलती हाँ, पर हम कल ही अब्रोड जाने वाले हैं। नेक्स्ट सीन में असिस्टेंट गुशंग को एक फाइल देता है साइन करने के लिए, पर गुशंग तो परेशानी में अपने साइन भी भूल गया था। असिस्टेंट बोलता है, जब आप भाभी को इतना चाहते हो तो उन्हें जाने से रोक क्यों नहीं लेते? गुशंग बोलता है, मैं उसे क्यों रोकूं, क्या मेरे पास कोई लड़कियों की कमी है? असिस्टेंट के जाते ही जोय वहां टपक पड़ती है और उसके साथ चिपकने लग जाती है। मैंने अपने हस्बैंड से डिवोर्स ले लिया है, अब हम दोनों शादी कर सकते हैं। गुशंग उसे दूर हटा देता है, पर मेरे मन में तुम्हारे लिए कोई फीलिंग नहीं है। जोय बोलती है, पर बचपन से हमेशा तुम मेरी साइड थे। गुशंग बोलता है, मैं ऐसा ब्रदर तुम्हारे साथ था और एक रीजन तुम्हारा डैड भी है जो मुझ पर बहुत ज्यादा ट्रस्ट करते हैं। जोय बोलती है, मैं मिली थी तुम्हारी लीना से, ऐसा उसमें क्या खास है जो मुझ में नहीं? गुशंग उसका हाथ पकड़ लेता है, तुमने उसे क्या कहा है? जोय बोल दिया, मैंने कह दिया सिर्फ तुम मुझसे प्यार करते हो और अपने एक्स हस्बैंड के बेटे को तुम्हारा बता दिया है। गुशंग बोलता है, तुम इतनी ज्यादा सेल्फिश कैसे हो? इधर ये दोनों अब्रोड जाने की तैयारी में थे, तभी गुशंग आ जाता है, एक बार मेरी बात सुन लो ना। लीना बोलती है, मुझे कुछ नहीं सुनना है, इसलिए आप मेरी लाइफ को डिस्टर्ब करना बंद करो। गुशंग बोलता है, बात तो तुम्हें मेरी सुननी ही पड़ेगी, जोय को मैं अपनी बहन की तरह मानता हूँ, माना कि हम दोनों साथ में बड़े हुए हैं, पर मेरे मन में उसके लिए कोई फीलिंग नहीं है। उसकी शादी ऑलरेडी हो चुकी थी और वो बेटा उसके एक्स हस्बैंड का ही है।
लीना बोलती है, हो गया तुम्हारा? गुशंग बोलता, हाँ हो तो गया है। तो लीना जाने लगती है। गुशंग उसकी कार के सामने खड़ा हो जाता है। लीना को गुस्सा आता है। गुशंग बोलता है, चाहे तुम मुझसे शादी मत करो प्लीज, पर अब्रोड मत जाओ। लीना मान जाती है। नेक्स्ट सीन में लीना को कॉल आता है, कुशंग कोलैबोरेशन के लिए पेपर्स पर साइन नहीं कर रहा है। लीना उसके ऑफिस आती है, साइन नहीं करने हैं तो मत करो ना, साफ मना नहीं कर सकते हो क्या? गुशंग बोलता है, वो बात नहीं है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, चलो बैठो। लीना बोलती है, अब बैठ कर बात करने के लिए कुछ बचा नहीं है। तभी जोई आकर सच बता देती है, गुशंग और मेरे बीच कभी भी कुछ भी नहीं था। लेकिन लीना को तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था। जोई के जाते ही लीना भी जाने वाली थी। गुशंग उसे रोकता है, कब तक बैरी होने का नाटक करती रहोगी? मैं ऐसा क्या करूं जो तुम्हें मुझ पर यकीन हो जाए? ये बोलकर वो उसे किस करता है। लीना उसे दूर हटाकर जाने लगती है। गुशंग बोलता है, मैंने छह साल तुम्हारा इंतजार किया है। लीना वापस आकर ड्रिंक की बोतल उठाकर पीने लग जाती है। गुशंग उसे छीन लेता है, पागल हो गई हो क्या? लीना बोलती है, तुमने एक बार भी सोचा मैंने ये छह साल कैसे काटे होंगे? मुझे लगा अब तो तुम बदल गए होंगे, पर तुम अभी भी वैसे ही एक नंबर के प्ले बॉय हो। छह साल पहले मैं तुम्हें अपनी प्री वेडिंग शूट की फोटोज दिखाने आई थी, पर तुम तो किसी और वुमेन के साथ मटर गश्ती कर रहे थे। तुमने एक बार भी नहीं सोचा मुझे कैसा लगा होगा। गुशंग बोलता है, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। लीना बोलती है, अब बहाने मत बनाओ, और जाने लगती है। गुशंग उसे रोकता है। लीना उसे किस करने लग जाती है, जिसके बाद दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। लीना बोलती है, इस रात को भूल समझकर भूल जाना। गुशंग बोलता है, क्या मजाक चल रहा है? लीना बोलती है, छह साल पहले तुमने भी तो मेरे साथ मजाक ही किया था। गुशंग बोलता है, मैं कसम खा कर कहता हूँ, मैं इस टाइप का बंदा नहीं हूँ जो किसी भी लड़की के साथ कुछ भी करे। पर लीना को तो उसकी बात पर यकीन नहीं हो रहा था और वो चली जाती है। तभी उसे अपने डैड का कॉल आ जाता है, कंपनी में प्रॉब्लम हो गई है। नेक्स्ट डे गुशन लीना को बार बार कॉल कर रहा था, पर वो मैडम तो नहीं उठा रही थी। तभी असिस्टेंट आकर बताता है, भाभी की कंपनी के साथ कोई भी बड़ी कंपनी कोलैबोरेट नहीं कर रही है, क्योंकि एक फॉरेन इन्वेस्टर ने अपनी इन्वेस्टमेंट वापस ले ली है। गुशंग उसके ऑफिस में पहुंच जाता है, तुमने इतनी बड़ी बात मुझे क्यों नहीं बताई? लीना बोलती है, क्योंकि ये प्रॉब्लम मेरी है, और उसे वहां से धक्का देकर निकाल देती है। लीना उस फॉरेन इन्वेस्टर से मिलने के लिए आती है, यानी कि मिस्टर वोंग से, पर वो तो वहाँ नहीं था, यानी कि उसने अपने जाल में उसे फंसा लिया था। लीना तो वहाँ बेहोश हो जाती है क्योंकि वहाँ पर किसी चीज की स्मेल आ रही थी। गुशंग का असिस्टेंट आकर उसे बताता है, भाभी मिस्टर वोंग से मिलने गई है। गुशंग भागा हुआ उस जगह पर आता है, पर उसे लीना नहीं उसका बैग मिल जाता है। मिस्टर वोंग ने लीना को एक रूम में बंद कर कर छोड़ दिया था। गुशंग उसे ढूंढ लेता है। लीना तो बेहोश हो गई थी। गुशंग उसे उठाकर अपने घर ले आता है। लीना बोलती है, चलो अब शादी कर लेते हैं। गुशंग तो शौक हो जाता है, कल तक तो लड़ रही थी और आज शादी करने की बातें कर रही है। लीना बोलती है, मेरे बच्चे को एक डैड की जरूरत है इसलिए कर रही हूँ। गुशंग तो खुश हो जाता है। लीना उसे कॉन्ट्रैक्ट देती है, अगर हमारा किसी भी वजह से डिवोर्स होता है तो लीली मेरे पास ही रहेगा। गुशंग बोलता है इसका मतलब तुम्हें अभी भी मुझ पर यकीन नहीं है। लीना बोलती है चुपचाप से साइन करो, मैं प्रैक्टिकल बंदी हूँ। गुशंग साइन कर देता है और उसे प्रपोज भी करता है। रिंग पहनाकर मैं तुमसे वादा करता हूँ लाइफ टाइम तुम्हारे साथ ही रहूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे बाय बाय।